हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज मैं स्वेटर के मुड्ढे कटाना आपको सिखाऊँगी। हम अपना स्वेटर बनाते हैं और अपने ये फंदे बढ़ा के उसके बाद हमें जितनी अपनी लंबाई रखनी होती है उतनी हम अपनी लंबाई रख के अपने फंदे घटाते हैं। अगर छोटा बनाने हैं या बड़ा बनाना है, बस फंदे ये सीधे सीधे बना के हमें लंबाई रख के हम अपने फंदे घटाते हैं। तो मैं अपने फंदे घटाऊंगी। मैंने अपने हिसाब से लंबाई के हिसाब से इसको बना लिया है। अभी मैं फंदे घटाती हूँ। मैं फर्स्ट रो से आपको बताती हूँ। तो देखो, एक फंदा और ये दूसरा फंदा, इन दोनों फंदों को हम एक साथ बुनेंगे। यहाँ पे हमें फाइव फंदे बंद करने हैं। अगर आप छोटे बच्चे के बना रहे हैं तो इसमें थ्री फंदे बंद करना है। थ्री, फोर और ये फाइव। अगर छोटे बच्चे के बना रहे हैं तो थ्री टू वन, ठीक है। अगर बड़े के बना रहे हैं तो five three two one, okay. इसी तरह इसी तरह बनाने से हमारी गोलाई अच्छी तरह आएंगी। अब ये पूरी सिलाई मैं सीधी सीधी बनाऊंगी, जो मैं आपको बना के दिखाती हूँ। ये देखना फ्रेंड्स, मैंने अपनी रो बना ली है। इसमें हमने फाइव फंदे यहाँ पे घटाए हैं, ठीक है। अभी फाइव फंदे हम यहीं पे घटाएंगे। दूसरी साइड भी हमें फाइव फंदे ही घटाने हैं। अगर हम ज़्यादा हेल्दी के लिए बना रहे हैं तो इसमें फाइव की जगह सेवन फंदे भी घटा सकते हैं। अगर कम बच्चे, हल्के बच्चे के लिए बना रहे हैं तो इसमें थ्री फंदे घटाना, जैसे टू थ्री फोर और ये फाइव, ठीक है। जो ये हमारा हिस्सा है स्वेटर का, ये पीछे वाला हिस्सा है। पीछे वाले हिस्से के मैं फंदे घटाना, सॉरी ये मुड्ढे छाटना बता रही हूँ, ठीक है। तो ये पूरी सिलाई मैं सीधी ही बनाऊंगी। एक बार इस साइड से कटेंगे फंदे और एक बार इस साइड से, दोनों ही बराबर चलेंगे। जैसे हमने यहाँ पे फाइव घटाए हैं तो इस साइड में मैं फाइव ही घटाऊंगी। तो अब मैं ये रो भी आपको कंप्लीट करके दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसकी सेकंड रो भी बना दी है। यहाँ से मैंने फंदे कटा के ये सीधी सिंपल ही रो बनाई है यहाँ तक। अभी गोलाई लेके आने के लिए हमें इसको और घटाने हैं। तो अभी मैं, पहले मैंने फाइव फंदे घटाए थे, अभी मैं थ्री फंदे इसमें ऐसे ही बंद करूँगी। देखो ऐसे ये दो फंदे, एक फंदा और ये दो फंदे, ये एक किया, एक फंदा कम हो गया। फिर ये अगले वाला ये फंदा लूँगी मैं इसके साथ ही, फिर ये वाला भी कम किया, फिर इससे अगले वाला एक फंदा और लेके ये हमारे तीन फंदे कम हो गए यहाँ पे, ठीक है। और अभी ये हमारी गोलाई आनी शुरू हो जाएगी। तो ये सिलाई मैं पूरी करके आपको दिखाती हूँ। ये देखो फ्रेंड्स, मैंने ये रो भी कंप्लीट कर ली है। अभी हमारी ये जैसे हम अपने गले के कपड़े की सूट की गोलाई करते हैं, सूट की गोलाई करते हैं ऐसे यहाँ से सीधा, ठीक है। तो अभी यहाँ से मैं अब इस साइड से भी मैं यहाँ पे मैंने तीन घटाए थे तो यहाँ पे भी तीन घटाऊंगी मैं, एक किया, फिर ये दोबारा से दो, इसको दोबारा से इसके ऊपर चढ़ा के और ये तीन, ठीक है। और ये रो भी मैं पूरी सीधी सीधी आपको बना के दिखाती हूँ। ये देखना फ्रेंड्स, मैंने ये रो भी कंप्लीट कर ली है। अगर आप इसमें और गोलाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे पहले दो फिर एक घटा देना, पर मैं इसमें और गोलाई नहीं करूँगी, बस एक सिलाई में ही एक फंदा और घटाऊंगी। ये एक लास्ट। तो मैंने इसमें घटाए हैं फाइव, थ्री और वन, ठीक है। तो इसकी मैंने गोलाई की है फाइव थ्री वन की। अगर आपको ये गोलाई कम लगे तो बीच में टू फंदे घटा के फिर वन फंदे इसमें कम करना। तो ये रो मैं आपको कंप्लीट करके दिखाती हूँ। और यहाँ पर भी मैं दो फंदे ही घटाऊंगी, ठीक है, नहीं सॉरी एक फंदा ही घटाऊंगी। तो मैं ये करके दिखाती हूँ आपको। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपनी रो कंप्लीट कर ली है। अभी यहाँ से मैंने एक फंदा घटा दिया है। तो अभी आगे हम पूरा अपने गले तक, जैसे ये हमारे मुड्डे हैं, अब आगे हम सीधा ही सीधा गले तक अपना बुनेंगे। तो इसमें हमें कोई डिज़ाइन नहीं डालना है, या सॉरी कहीं पे फंदे नहीं घटाने हैं, ये सिर्फ सीधे सीधे ही हमने बनाने हैं। और जब आगे हम गले की छटाई करेंगे तो मैं आपको ये बताऊंगी। तो मैं ये रो भी आपको करके दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपने मुड्डे की गोलाई कर दी है। अभी हमें जितने अपना लंबाई बनानी है मुड्ढे के और गले के बीच में, हम वो लंबाई बना के आपको दिखाते हैं। उसके बाद मैं आपके गले की छटाई करना सिखाऊंगी। तो आशा करती हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.